नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 16 मई 2021 की जो है शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज शाम की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो शाम की पहली न्यूज़ है कि कोरोना संक्रमित ने घर पर फंदा लगाकर दी जान, लोक निर्माण विभाग में था कार्यरत। तो हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले के राजपुरा में 45 वर्षीय कोरोना संक्रमित व्यक्ति ने जो है घर पर फंदा लगाकर जो है जान दे दी। मृतक जो है लोक निर्माण विभाग में बतौर बेलदार नौकरी करता था। 14 मई को कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उसे घर पर ही आइसोलेट किया गया था। वहीं एनआईटी हमीरपुर में जो है कार्यरत प्रोफेसर डॉक्टर नरोत्तम कौशल की जो है कोरोना से मौत हो गई। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग विभाग में कार्यरत प्रोफेसर डॉक्टर नरोत्तम कौशल शनिवार को कोरोना संक्रमित पाए गए थे। अगली न्यूज़ आपकी कि मलाना हिमाचल के इस गांव को आज तक छू भी नहीं पाया कोरोना, यहाँ है दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र। तो आधु आधुनिकता के दौर में दुनिया के सबसे पुराने लोकतंत्र वाले मलाना गांव का आज भी अपना ही कानून है। समूचे हिमाचल प्रदेश समेत देश विदेश में जहां कोरोना महामारी से हाहाकार मचा हुआ है, वहीं कुल्लू जिले के इस गांव को आज तक कोरोना महामारी छू भी नहीं पाई। कोरोना काल के अब तक के पंद्रह माह में इस गांव में एक भी कोरोना का मामला सामने नहीं आया। यह इसलिए मुमकिन हुआ क्योंकि पूरे कोरोना काल में यहाँ के बंदिशों ने बाहरी लोगों को और पर्यटकों पर जो है इस गांव में आने पर रोक लगा रखी है। अगली न्यूज़ आपकी H P S S C Hamirpur की ओर से कि ऑनलाइन आवेदन के लिए बचे तीन दिन नहीं चल रही वेबसाइट। तो स्टाफ नर्स, फार्मासिस्ट और भाषा अध्यापक समेत विभिन्न श्रेणियों के पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए महज चार दिन बचे हैं, लेकिन हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की वेबसाइट ठीक से काम नहीं कर रही है। घंटों प्रयास करने के बावजूद अभ्यर्थी जो है आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। कोरोना कर्फ्यू के कारण साइबर कैफ़े और लोक मित्र केंद्र भी बंद हैं। ऐसे में अभ्यर्थियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पहले भी आयोग ने इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन की तारीख बढ़ाकर 20 मई की थी। इससे पूर्व 10 अप्रैल से 9 मई रात जो है ग्यारह उनसठ बजे तक ही ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता था, लेकिन कोरोना कर्फ्यू के कारण आयोग ने इसे बढ़ाकर बीस मई बीस मई किया था। आयोग ने स्पष्ट किया है कि इसके बाद कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं होगा। अगली न्यूज़ आपकी कोरोना संक्रमित दंपति की बेटियों की मदद के लिए आगे आए संदीप। तो कोरोना काल में एक दूसरे का सहारा बनकर कई लोग मानवता की मिसाल जो है पेश कर रहे हैं। चंबा शहर के समाज सेवी संदीप कुमार ने भी कोरोना संक्रमित दंपति की बच्चियों का कोरोना टेस्ट करवाकर ऐसी ही मिसाल पेश की है। शहर के एक मोहल्ले में दंपति की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उनके पड़ोसियों ने परिवार से किनारा कर लिया। चाइल्ड लाइन के माध्यम से समाज सेवी संदीप कुमार को इसकी जानकारी मिली तो उन्होंने निजी वाहन में ले जाकर बच्चियों के कोरोना टेस्ट करवाया। इसके बाद उन्हें उनके रिश्तेदारों के घर भी पहुंचाया। अगली न्यूज़ आपकी कि कई किसानों के खाते में नहीं आई किसान सम्मान निधि, सीएम हेल्पलाइन पर शिकायत। तो हिमाचल प्रदेश में राजस्व अधिकारियों की लापरवाही से राज्य में कई गरीब कृषक परिवारों को किसान सम्मान निधि से वंचित रहना पड़ा है। पीएम नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को बेशक हिमाचल के 9 लाख से अधिक किसान परिवारों के खाते में दो दो हजार रुपये की धनराशि डाल दी हो, पर बावजूद इसके बहुत से गरीब परिवार अभी भी इससे वंचित रह गए हैं। सोमवार को सीएम हेल्पलाइन पर भी किसानों की शिकायतें मिली। अगली न्यूज़ आपकी कि मुख्यमंत्री ने मेडिकल कॉलेज नाहन में ऑक्सीजन संयंत्र का किया शुभ आरंभ, मरीजों को मिलेगी राहत। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शिमला से वर्चुअल माध्यम से जिला सिरमौर के डॉक्टर वाई एस परमार राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय नाहन में 300 एलपीएम क्षमता वाले ऑक्सीजन प्लांट का शुभ आरंभ किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार ने प्रदेश में महामारियों से लड़ने के लिए जो है कदम उठाए हैं। उन्होंने कहा कि कोविड रोगियों को बेहतर उपचार और उनकी ऑक्सीजन की आवश्यकताओं को पूरा करने के उद्देश्य से सरकार ने चिकित्सा महाविद्यालय नाहन में इस P C P S A संयंत्र की स्थापना की है। जयराम ठाकुर ने कहा कि इस संयंत्र से जो है 300 लीटर प्रति मिनट ऑक्सीजन का उत्पादन होगा और इससे कोविड इसे जो है कोविड आइसोलेशन वार्ड के 25 बिस्तरों की ऑक्सीजन पाइपलाइन से जोड़ा गया है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना संक्रमितों के लिए रामबाण साबित हो रही आयुष चौंसठ सात दिनों में नेगेटिव होने का दावा। तो भारत सरकार के आयुष मंत्रालय द्वारा कोरोना संक्रमितों के लिए जारी की गई आयुष चौंसठ दवा जो है रामबाण साबित हो रही है। सात मई को केंद्रीय आयुष मंत्री मंत्री किरण रिजिजू ने इस दवा का राष्ट्रव्यापी वितरण का कार्यक्रम शुरू किया था और अब यह दवा हिमाचल प्रदेश में वितरित होना शुरू हो गई है। हालाँकि पहले भी इस दवा का वितरण किया जा रहा था, लेकिन अब इसे बड़े पैमाने पर वितरित किया जा रहा है। मंडी जिले के पंडोह स्थित क्षेत्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान की रिसर्च ऑफिसर एवं आयुष चौंसठ के दावा वितरण की प्रदेश नोडल अफसर विनीता नेगी ने बताया कि नब्बे के दशक में इस दवा का निर्माण मलेरिया रोग के उपचार के लिए किया गया था, लेकिन अब इसे कोरोना मरीजों को दिया जा रहा है, जिसके काफ़ी ज़्यादा जिसके काफ़ी ज़्यादा जो है सकारात्मक परिणाम जो है सामने आए हैं।
होम आइसोलेशन में रह रहे सिम्टोमेटिक माइल्ड और माइड्रेट मरीजों के लिए यह दवा किसी वरदान से कम नहीं है। दवा के सेवन के बाद ऐसे मरीजों की रिपोर्ट मात्र सात दिनों में पॉजिटिव से जो है नेगेटिव आ रही है। डमटाल में अज्ञात बीमारी से सात मवेशियों की मौत, पशुपालकों में हड़कंप। तो उपमंडल इंदौरा के अधीन आते चोचर गाँव में पशुपालकों को अज्ञात बीमारी का डर सता रहा है। कोविड नाइन्टीन के इस दौर में जहाँ मनुष्य अपने जीवन की जो है सुरक्षित रखने के लिए तरह तरह के उपाय कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर पशुओं को भी एक अज्ञात बीमारी ने घे आ घेरा है। मामला बलीर पंचायत के चोचर गाँव का है, जहाँ अज्ञात बीमारी के कारण दुधारू पशुओं की मौत हो रही है। अगली न्यूज़ आपकी कि पांवटा में कोरोना से आठ माह की गर्भवती की मौत, सांस लेने में दिक्कत के कारण उखड़ी साँसें। तो पांवटा साहिब के कुंजा मतरालियों में एक 21 वर्षीय आठ माह गर्भवती की कोरोना संक्रमण के कारण बेहद दर्दनाक मौत हो गई। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार पांवटा साहिब के कुंजा मतरालियों की एक बेटी जो कि आठ माह की गर्भवती बताई जा रही थी कि कोरोना संक्रमण के कारण मौत हो गई। परिवार के लोगों ने बताया कि विवाहिता पिछले तीन चार दिनों से बीमार थी और उसका ऑक्सीजन लेवल बेहद कम था। अगली न्यूज़ आपकी कि विधायक सुंदर साकर सुंदर ठाकुर ने किया रेन बसेरे का निरीक्षण, कहा बनाया जाए कोविड सेंटर। तो जिला कुल्लू के अखाड़ा बाजार में नगर परिषद के रेन बसेरे को आइसोलेशन सेंटर में जल्द स्थापित किया जाए ताकि कुल्लू में हाई होम आइसोलेशन की कमी से जूझ रहे लोगों को सुविधा मिल सके। जिला कुल्लू के अखाड़ा बाजार में नगर परिषद के द्वारा बनाए गए रेन बसेरे का कुल्लू सदर के विधायक सुंदर ठाकुर के द्वारा निरीक्षण किया गया। वहीं निरीक्षण के दौरान उन्होंने यह बेहतर व्यवस्था बनाने के लिए नगर परिषद कुल्लू के कार्य को भी सराहा। अगली न्यूज़ आपकी कि कल से शुरू होगा 18 से 44 तक के लोगों का टीकाकरण। शिमला में तेरह हज़ार सात सौ लोगों को लगेगी वैक्सीन। अगली न्यूज़ आपकी कि नूरपुर में बच्चों को गई ऑनलाइन पढ़ाई शुरू पर स्टेशनरी बुक शॉप बंद। अगली न्यूज़ आपकी कि ठेके सील लेकिन बिक रही अवैध शराब, जिला में 10 दिनों के भीतर सताईस केस दर्ज। हिमाचल में फिर बिगड़ेगा मौसम के जो है मिजाज, 19 मई को भारी बारिश की चेतावनी। तो दोस्तों ये थी आज जो है 16 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम 5 बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma ALL HP Notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।